नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रोश्नी गुप्ता और आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल की चनफ को नमेश्वागत है बात अगर सुखे मेवे यानि ड्राइफ रूट्स की करे तो यह हर प्रकार से हमें फाइदा ही पहुचाते है ड्राइफ रूट्स को अपनी डाइट में सामिल करने से ना केवल हमारी सहत अच्छी रहती है बल्कि यह हमें कई प्रकार की बिमार्यों से भी बचाते हैं इही ड्राइफ रूट्स में से एक बहुत ही अहम कितार है वालनट यानिकी अखरोट का अखरोट ना सिर्फ हमारे दिल और दिमार के लिए फाइदे मन्द है बल्कि इनका सेवन हमारी पूरी हेल्थ को मेंटर लखने में मदद करता है अखरोट साधिश होने के साथ ही कई गुनों से भरपूर है इसे एनरजी का पावर हास भी खाहा जाता है अग्रोट के प्राइदे अखरोट का उब्यों क से कड़े अखरों की कीमत क्या है अखरोट को भिगो कर खाया और सूखा ही खाय एक दिन में हमें कितने मीच अखरोट खाने चाहिए इतैयादी के बारे जानेंगे इससे पहले हम आपको यह बता देते हैं कि अख्रोट है क्या है वाट इस अख्रोट एक नौट होता हैं एंटि-अक्सिडेंट से भाल पूर होने के कारणी से नट की स्रेनी में सबसे पहले नंबर पड़ा गया है अख्रोट के पेर का वेग्यानिक नाम जुगेलस जिन्नस है एक अख्रोट के पेर में एक ही बीज मौजूद होता है जो खाने में स्वाधिष्ट एवं कुरकुरा होता है अख्रोट का अंग्रेजी नाम वालनट है अख्रोट का यूज कई तरह के खाने में होता है जैसे की कुकीज, केक, इनर्जी बार, हल्वा, इत्यादी अख्रोट में मुझूद पोसक्तत्व अख्रोट खाने में जितना देश्टी होता है उतना ही यह हैल्डी भी होता है इस ड्राइब फ्रूट में केलसियम, मैगनेसियम, पोटासियम, जींक, आईरन, फॉसफोरस और कॉपर जैसे बो सकता तो पाय जाते है अखरोट आपको हेल्डी रखता है और कई प्रकार की बिमारियों से भी बचाए रखता है इसके अलावा इसमें मौजूर विटामिन C, विटामिन A, विटामिन B12, E, K, विटामिन B6, ठाइमीन, नियासीन, रिवोप्लेविन तथा फॉलेट आपके लिए बहुत ही लागदायक होते है साथी इसमें पाई जाने वाला केरोटीन वाइस भी आपको काफी फाइदा पहुचाता है इसके अलावा अखरोट में प्रचूर माटरा में डाइटरी प्रोटीन और फाइवर भी मौजूद होता है यह तो बात थी अख्रोट क्या होता है और अख्रोट में पाई जाने वाले पोसक्तत्व की अब आगे हम बात करेंगे अख्रोट खाने के फायते के बारे में तो चलिए इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पोसक्तत्व से भर पूर अख्रोट को खाने से कौन होते हैं स्वास्ति के लिए अख्रोट के फायते वाल लट बैनिफिट्स पॉर है डाइबिटीज में लाब दायाग यादि आप लड़ सुगर या डाइबिटीज से बचना चाहते हैं तो भीगे हुए अख्रोट खाने से आपको इसमें फायदा पहुच सकता है बहुत सारे अधियन से इस बात का पता चला है कि जो वेक्ति रोजाना दो से तीन चमच अख्रोट खाता है उसमें टाइबिटीज की होने की खत्रा आनी लोगों की मुकामले में कम हो जाता है अख्रोट के द्वारा ब्लड सुगर की लेवल को कंट्रोल कारने में हैल्प मिलती है इससे कि डाइबिटीज का खत्रा कम हो जाता है हर्डियों को मजबूत बनाए अख्रोट आपकि हर्डियों के लिए भी काफ़ी फायदय मन होता है अख्रोट में कई ऐसे घटक और प्रोपर्टीज मौजूद होती है जो आपकि हर्डियों लोगो मजबूत ही प्रदान करते हैं अख्रोट में मौझूद αल्फा लिलोने निक एसीड हड्यो को मजवूती देने में सहायच करता है। साथ ही अख्रोट में ओमेगा 3 फैटी एसीड भी पाया जाता है जो सूजन को भी दूर करने में मदद करता है। इम्यूनिटी बढ़ाने में सहायक अख्रोट आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाने में सहायक होता है अख्रोट में प्रोचूर मात्रा में एंट्रियोक्सिदेंस मौजूद होते हैं जो आपकी immunity यानी रोगप्रति रोधक छामटा को बढ़ाने में help करते हैं और आपको कई बीमारियों से बचाए रखने में साय करता है इसलिए आप खुद को बीमारियों से बचाए रखना चाहते हैं तो हमेशा healthy और fit रहना चाहते हैं तो आपको रोजाना अपनी डाइट में भीगे हुए अख्रोट को जरूर ही सामिल करना चाहिए पाचन में सहायत अख्रोट में भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है जिसके द्वारा आपका पाचन सिस्टम दुरूस्त रहता है जैसे कि हम सभी जानते है कि पेट को सही रखने और कब्ज से बचने के लिए फाइबर युक्चीजों का सेवन करना जरूरी होता है ऐसे में यदि आप रोजाना अपनी डाइट में भीगे हुए अख्रोट को सामिल करते हैं तो आपका पेट भी ठीक रहेगा और आपको कब्ज की परिशानी भी नहीं होगी दिल को रखे स्वस्त अख्रोट आपके दिल को भी स्वस्त रखने में हेल्प करता है इसमें प्रचूर मात्रा में ओमेगा-3 फैटी एसीड मौजूद होता है जो की आपके दिल के लिए लापदायक होता है कई अध्यनों में यह भी पाया गया है कि जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेसर की परिशानी होती है उनके लिए भी अख्रोट फाइदे मन्द साबित होता है यहां आपको बताते चलते हैं कि ओमेगा-3 फैटी एसीड सरीर से बैट कोलेक्स्टोल को कम करके गूट कोलेक्स्टोल के निर्मान में सहायक होता है जो दिल के लिए लापकारी है वजन कम करने में सहायक अख्रोट वजन कम करने में भी काफी मददकार होता है या सरीर के मेटाबोलिज्म को बढ़ाता है और आपके सरीर से एक्स्ट्रा फेट को कम करने में मदद करता है अखरोट में भारपूर मात्रा में प्रोटीन वो कैलोरी मौजूद होती है जो की आपके वजन को नियंतित रखने में सहायख होती है कैंसर का खत्रा करे कम काई अधियन में इस बात का भी फुलासा हुआ कि अखरोट cancer के खत्रे को भी कम करने में शहयब होता है अखरोट खाने से आपको अनेक प्रकार के cancer की खिलाब सुरप्षा प्रजान करने में सहयब होगा इसके अलावा अखरोट के सेवन से harpon से समंदित cancer का भी खत्रा कम होता है अख्रोट में पाए जाना वाला एंटी अक्सिदेंस शरीर में कैंसर सेल्स के विकास को रोपने में सहायक होता है तनाव करें कम नींद बनाएं बहतर अख्रोट का सेवन करने से आपका तनाव और इस्ट्रेस तो कम होता ही है साथ ही अच्छी नींद भी आती है अख्रोट में मौजूद मेला टोनी नेक बहतर नींद लाने में सहायक करता है इसके अलावा अख्रोट में ओमेगा थी फैटी एसिद पाया जाता है जो आपके ब्लड प्रेशर को संतुलित करके आपको तनाव से स्ट्रेस से रहात दिलाता है भीगे भी अख्रोट का सेवन करने से आपका मूड भी अच्छा होता है और फिर अटोमेटिकली ही इससे आपका स्ट्रेस भी कम हो जाता है और आप काफी अच्छा महसूस करते है प्रेगनेट महिलाओ के लिए लाबकारी प्रेगनेट महिलाओं के लिए भी अख्रोट का सेवन बहुत ही फायदेमन साबित होता है अख्रोट में मौजूद ओमेगा 3 फैटी एसीड महिला के गर्में पल रहे बच्चे की दिमाग के विकास में हैल्प करता है अख्रोट मा और बच्चे दोनों के लिए काफी फायदे मन्द होता है लेकिन प्रेगनेंसी के दोरान कुछ भी खाने पीने से पहले डॉक्तर से उसकी सही मात्रा के बारे में जरूर ही एक वाई सलाह ले ले मस्तिक्स के लिए फायदेमन अख्रोट ब्रेइन फांशन के लिए भी काफी लाबकारी होता है अख्रोट में मौजूद ओमेगा-3 fatty acid मस्तिक्स के कार्य यानी brain function पर एक फायदेमन प्रभाव डालता है इसके अलावा अख्रोट में पोली अंशु रेचिटेड फैट भी पाया जाता है जो आपकी यादास को बढ़ाने में सहाई करता है और आपको डिप्रेशन को भी कम करता है sperm health के लिए फायदेमन भीगे हुए अख्रोट खाने से आपकी सहित तो अच्छी रहती ही है साथ ही या sperm health और fertility को भी बहतर बनाए रखता है जो पुरूस अख्रोट का सेवन करते है उनके सरीज में मौजूद sperm की गती सीलता sperm का सेव सब कुछ बहतर होता है उनके तुल्ला में जो अख्रोट का सेवन नहीं करते है पेट के स्वास्ति के लिए लावकारी अख्रोट पेट को स्वास्त रखने में भी सहायक होता है एक सोड में यह बात पता चली है कि आज सकता तक रोजाना 47 ग्राम अख्रोट खाने से एक स्वास्त वैक्ति में प्रोबायोटी हुआ ब्यूटीरिक एसीड का उत्पादन होता है जिनके द्वारा अच्छे बैक्तिरिया को बढ़ावा मिलता है इससे आतों को हेल्दी बनाए रखने में सहायक मिलता है हाई बीपी में मददगार अख्रोट हाई ब्लड प्रेसर में भी काफी फायदे मुंद होता है हाई बीपी होने पर हिर्दै समंदी रोगों होने का खत्राग बना रहता है इसलिए हाई ब्लड प्रेसर की परिशानी को दूर करना आवे सक है इसके लिए अक्रोट की सिवन आपके लिए एक अच्छा ओप्शन सावित हो सकता है एक सोचे यह बात सामने आई है कि अख्रोट की सिवन से हाई बीपी को कम किया जा सकता है जिससे दिल से समंदी इस खत्रे को दूर करने में हेल्प मिलती है पीत की पत्री में फाइदे मंड पीत की पत्री में भी अख्रोट का सिवन करने से लाब होता है अख्रोट में मौजूर अंसैचुरेटेट पैटी एसीड, फाइवर, मिनरल्स पीत की पत्री से छुटकारा दिलाने में मददगार सावित हो सकता है इसलिए पीत की पत्री होने पर आप अपरोट का सिवन कर सकते है जो पत्री से छुटकारा दिलाने में आपकी हैल्प करेगा बर्ती उम्र को रोखने में सहाया अपरोट का सिवन बर्ती उम्र के प्रभाव को कम करने के कारी में भी मदद कर सकता है अख्रोट में विटामिन गी पाया जाता है जो तचा की नमे को बरकरार रखता है और रूखे पन से छुटकारा दिलाता है इसलिए तचा प्रसाद नोग में इसका यूज होता है बालो को बनाई मजबूत अख्रोट में ऐसे पोसक्ता तो मौजूद होते है जो आपके बालो के लिए भी काफे फायदे मन होता है अख्रोट से बाल मजबूत होते है और यह बालों को गिरने से भी बचाते है यह बालों की लंबाई को बढ़ाता है और उन्हें एक सुनहरा रूप भी परदान करता है अख्रोट में ओमेगा 3, ओमेगा 6, ओमेगा 9, फैटी ऐसी दिटर्था पोटेसियम अच्छी मात्रा में पाया जाता है यह सभी फूसक्तत को बालों की मजबूती परदान करते हैं और इसके अलावा कई अध्योनों से यह बात भी सामने आई है कि अख्रोट के तेल का नियमित इस्तिमाल करने से बालों को जढ़ना भी कम किया जा सकता है तो यह थी अख्रोट के फायदे अब जानते हैं अख्रोट का उपयोग अकसर लोगों दोरा पूछे जाने वालेगी आम से सवाल होते हैं कि अख्रोट का उपयोग कैसे करें अख्रोट का उपयोग कम और कितना करें यदि आप इन सवालों के जबाप पाना चाहते हैं तो आईए हम आपको बताते हैं कि अख्रोट का उपयोग कैसे करें अख्रोट का उप्योग योगार्ट में आप केले के साथ अख्रोट की दो से तीन गीरिया मिला ले और स्मूदी के तौर पर इसको खा ले यदि आप चाहे तो इसमें स्वाद के लिए एक चमच तहट को भी मिला सकते है आप इसे स्मूदी का सेवन दो फर के खाने के बार मीठे के तौर पर कर सकते है दूद में एक चमच अख्रोट का पौडर और एक चमच सहर डाल कर भी आप इसे राद में मिपी सकते है या भी एक आसान तरीका है ब्रेट स्प्रेट के तौर पर भी अखरोट का सेवन किया जा सकता है इसके लिए आप मक्षण में अखरोट का पॉडर मिला ले और फिर इसे ब्रेट पर लगार कर खा ले आप इसका सेवन सुबह के नाचते या फिर साम के स्नेक्स के भी तौर पर कर सकते है सामके स्निक्स में अख्रोट को भून कर भी खाया जा सकता है रात में सोते वाक्त एक इलास दूद के साथ अख्रोट के दो से तीन टुक्रे खाया जा सकते है और या वेहदासान तरीका है आप अख्रोट में जेटून का तेल निम्बू करस नमक लसुन और काली मिर्च को मिला कर इसको पीस कर इसका बॉडर ट्यार कर सकते है और जैम के तोर पर इसको यूज कर सकते है स्लाद के साथ भी अख्रोट मिला कर आप इसका सेवन कर सकते है अक्रोट को आपकी स्मिस, कैलेमल, मस्रूम, मिस्रित, सलाद, पास्ता, आदे के साथ मिला कर भी खा सकते है चलिए अब हम जान लेते हैं कि अक्रोट खाने के नुकसान किया है अक्रोट खाने के नुकसान जिस चीज के धेरो फायदे होते हैं उसके कहीं न कहीं कुछ नुक्सान भी देखने के लिए जरूर ही मिलते हैं उसी तरह परोट मैं जिसके बहुत सारे प्राइदों के साथ कुछ नुक्सान भी है तो चलिए जानते हैं अप्रोट खाने के नुक्सान के बारे में While and side effects अख्रोट में फैट अधिक मात्रा में पाया जाता है और इसमें कैलोरी भी जादा मात्रा में पाई जाती है इसलिए अख्रोट का सेवन से मिक मात्रा में ही करना लाब दायक होगा अख्रोट का सेवन करने से आपको अलर्जी भी महसूस हो सकती है यदि किसी वेक्ति को इससे अलर्जी होती है तो उसे अख्रोट का सेवन नहीं करना चाहिए इससे आपको छाती में खिचाव या महसूस हो सकता है या फिर आपको सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है अख्रोट के सेवन से स्कीन रैसेज होने का भी खत्रा हो सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि अख्रोट की छिलके में ऐसे ततों मौजूर होते हैं जो आपकी तुचापर लाल रैसेज मैदा कर सकते हैं गर्वस्ता में अख्रोट का सेवन अधिक करने से आपका वजन वढ़ ज़ता है इसलिए आप इसका सेवन सिमित मात्रा में ही करें जिससे की आपको फायदा पहुँचें कब होने पर भी अख्रोट को नहीं खाना चाहिए अख्रोट की ताशीर कैसी होती है? वालाट यानि की अख्रोट की ताशीर गर्म वग फुसक होती है इसलिए इसका सेवन हमेशा सर्दियों में ही करने की सलाह दी जाती है सर्दियों में अख्रोट खाने से या आपके सरीर को गर्म रखने में हेल्प करता है अख्रोट का यूज आप गर्मी के मौसा में भी कर सकते हैं लेकिन इसका बहुत जादा सेवन करने से आपको कई तरह की परिशान ही हो सकती है इसलिए आप अख्रोट का सेवन यामित रूप से ही करें तो बहतर होगा अख्रोट कितनी मात्रा में खाई? एक दिन में आपको कितनी मात्रा में अख्रोट का सेवन करना चाहिए या आपको इसमें पाएज आने वाले पोस्टक तत्वों को ध्यान में रखकर ही तै करना होगा ऐसा इसलिए क्योंकि आखरोट में प्रोटिन और कर्bोहिड disclosure क्या लावा सबसे अधिक मात्रा में फैर्ट की होती है इसलिए आप इसे कितनी मात्रा में खाए या आपकी फिटनेश वोर्ड और इसका सेवन करने की सही वज़ा पर डिपेंट करता है ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ लोग इसे वजन बढ़ाने के लिए खाते हैं तो कुछ लोग वजन घटाने के लिए ऐसे में दोनों को ही इसके लाफ के लिए इसका इस्तमाल अलग अलग तरीके से करना चाहिए एक दिन में कम से कम एक अखरोट और जादा से जादा छो से साथ अखरोट का सेवन करना सही होगा अखरोट का चैन कैसे करे? मार्केट में अखरोट तीन अलग-अलग अकार में उपलग होते है जो कि छोटे मध्यम और बरे अकार के अखरोट होते है जब भी आप अख्रोट को स्लेक्ट करने के लिए जाए तो उसके छिलके को जरूर से ही चेक कर ले यादि छिलके में छेद या फिर छिलका तूटा हुआ है तो ऐसे अख्रोट को ना खरी दे इसके अलावा आप याभी चेक कर ले कि अख्रोट वजन में हलका रहे अखरोट को लंबे समय तक कैसे सुरक्षित रखे यदि आप अखरोट को लंबे समय तक अपने पास श्टोर करके रखना चाहते हैं तो आपको बताते हैं यदि आप चिलके वाले अख्रोट को श्टोर करके रखना चाहते हैं तो इसके लिए आप अख्रोट को धूप से दूर रखे तथा थंदी जगा पर इसको एयर टाइट कंटेलर में डाल कर रखे इतना करने पर या अख्रोट तीन महिने तक आपके पास रख्षिता सकता है इसके अधिरिक अगर आप बिनाचिल के वाले अख्रोट को श्टोर करना चाहते हैं तो उसके लिए आप अख्रोट को फ्रीज में श्टोर करके 6 महीने तक इसे अरांच यूज कर सकते हैं यहां आपको बताते चलते हैं कि अख्रोट आनी चीजों का फ्लेवर जल्दी से ले लेते हैं यसी लिए प्रीज में अख्रोट को स्टोर करने वक्त इन्हें बाकी खाने की चीजों जैसे मचली वप्याजादी से दूर रखें अख्रोट को भिगो कर खाई या फिर सुखा खाई सुखे हुए अख्रोट में ऐसा एसीड काफी जादा मात्रा में मौजूद होता है कि जो की पेट में पहुचकर वहाँ पर मौजूद मिनरल्स के साथ बाइंडिंग करता है और पाइटेट बनाता है या एसीड सरीर में पो पानी में भिगोकर रख दे तो इसमें पाई जाने वाले एसीड पानी में मौझूद मिन्रत से बाइंडिंग करके काफी हद तक अख्रोट से बहार चला जाएगा फिर या अख्रोट सूखे अख्रोट के टुला में बहुत यासान आशान इसे पच जाएगा अख्रोट को भीगोने से इसकी गर्टासीर भी कुछ हद तक कम हो जाती है इसलिए आप जब भी अख्रोट का इस्तेमाल करें तो उसे पहले अख्रोट को साथ से आठ घंटे तक पानी में जरूर ही भीगो दें और फिर इस अख्रोट का यूज करें तो फ्रेंट्स ये थे अख्रोट खाने क्यों फाइदे नुक्सान इसको कैसे यूज किया जाता है सुखा खाई या फिर इसे पाने में भीगो कर खाई अख्रोट क्या है अख्रोट के बारे में सम्पूर जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल गई तो आरहोफ फ्रेंट्स क को जरूर भी प्रेस करें ताकि मेरी इसी तरह की हैल चुप्स वारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और फ्रेंस इस वीडियो को इस खास वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंस हो सके तो तेस भर में फेस्बुक वांट सब इस्टाग् कर खाये अप्रोट क्या है शीमें दों आताल अपना झाहल से फेस्टाफा फैर जान जाये शो को जरूरल dobr कर करें तो यण मिलते हैं एक औरन Losबोल उन्याहीं वारी वीडियो के साथ तक तक अपना ख्याल रखे, thanks for watching this video, bye bye guys, take care